आज हम आपके लिए बूती नई सी रेसिपी लेकर आये हैं मिठाई की फ्रेंड्स इसको आप करवाचो थी या फिर दिपावले पे बना सकते हूं बूती बढ़िया मिठाई है और एक बार बनाने की बाद में आप इसको अपता बरतक खा सकते हूं आप जैसे बाजार से आप गैस के ऊपर कोई भी कडाई या पैन रख लेंगे और अब इसके अंदर मैं डाल रहे हूं यहां पे दो कप मुफली दाना आप मुफली दाना कौन सा भी ले सकते हो बारिक वाला या फिर मोटे वाला दोनों से यह बन जाएगा आप गैस का फ्लेम ओन करेंगे और इस मुफली दाना को हमें एक बार तुगैस का फ्लेम थोड़ी सी देर के लिए उफूद रखेंगे और फिर इसको मीडियम फ्लेम पे लगवग आट से दस मिनिट लगेगा इसको सेखने में लेकिन अमें इसको लगातार चलाते रहना है ताकि यह पूरी मुफली एक जैसी सिक कर तयार और यहां पर द्यान रहे मुफली को अच्छे से से कर लेना है जब तक की इस में से अच्छी सी खुसबू आने लग जाए दूस्ती जो इसके चिलके होते हैं उपर के यह पूरे चटक जाते हैं मतलब यह फटे फटे हो जाएंगे पूरे चिलके तभी तक इसको मे पूर आटा कर लेना है इसके उपर विछिलका नहीं होना चाहिए उसके बाद में ही हम इसको पीसेंगे और पीसने से पहले इसको एकदम अच्छे से ठंडा कर ले फिर आप पीसे तो जल्दी पीस जाएगी इसके बाद में हमारे पास दूसरी सामगरी है फ्रेंट्स यहां है तो तब तक हम ग्रेट करेंगे और मुखली दाना पीसेंगे तब तक चासनी बनाने के लिए रख देते हैं तो यहां पे मैंने ली है यह एक कप सक्कर एक कप सक्कर इसके अंदर बिल्कुल परफेक्ट रहेगी इसके बाद में अम इसमें एक कप ही पानी एड़ कर और तब तक हम साथ साथ दूसरी तयारी कर लेंगे जैसे मुखली पीसना और जो अमने डेट्स लिये हैं उनको ग्रेट करना तो इसको चला कर मेडियम गैस करकी छोड़ देती हैं और यहां पे फ्रेंट्स आप देख रहे होंगे इसमें उबाल आ गया है और तब तक हमने यहां पे जो मुफली दाना लिया था उसको भी पीस कर ले लिया है इस तरह का बारिक इसको में बिल्कुल बारिक पीसना है और इसे के साथ में अमने खजूर को भी ग्रेट कर लिया है यह बिल्कुल आसानी से ग्रेट हो जाते हैं या फिर आप इनका जो गुठली होती है उसको अटाकर और इसको मिक्सर में भी पीश सकते हो तो दोनों त्रे से यह चल जाएगा अब चासनी को तैयार करेंगे तो इसको चला लेते हैं और थोड़ी सी यहां पे चासनी को पकने में लग बुच्छे से 7 मिनिट का टाइम लग जाता है मेडियम फूल फ्लेम पे तो अ यहां पे चासनी वह एक तार की बननी चाहिए यह देखी तार जो है पूरा भी नहीं होना चाहिए और इस तरह की यह बननी चाहिए तो चासनी भी बनकर तयार हो गई है आब यहां पे एक बार आप गैस का फ्लेम बन कर दे और जो पीसी ओवी मूफली है वह डाल कर इसके अच्छे से मिक्स कर लें जब आपको लगे इसके अंदर गुठली नई बची है और यह अच्छे से मिक्स हो गया है पूरा स्मूध सा हो गया है उसके बाद में आप गैस का फ्लेम ओन कर ले और यहां पे दियान रहे आप इसको विल्कुल लो फ्लेम पे ही थोड़ी सी दे के लिए पका लें यहां पे अच्छे से मिक्स हो चुका है तो इसमें अम डालेंगे यहां पे आदा कप मिल्क पाउडर स्वाद को बढ़ाने के लिए यह पूरी तरह से ओप्सनल है अगर आपको डालना है तो डालने नहीं डालना तो आपके होल मुफली के साथ में भी इस से बरकर ज्यादा पानी एड़ ना करें तो मैंने गैस का फ्लेम अभी तक ओन नहीं किया है इसके बाद में गैस का फ्लेम ओन करेंगे जब यह अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो यहां पे आप देख रहे होंगे यह सुखा सुखा लग रहा है तो इसमें हम डालेंगे दो अगर आपके पास गुलाब जल नहीं है तो कोई बात नहीं है आप इलायची पावडर भी इसके अंदर एड़ कर सकते हो अब मिसरन को अमने दो बागों में बाट लिया है आदा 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 हमने निकाल लिया है दूसरे बोल में और आदा है कड़ाई के अंदर अब जो प्लेम बंद और इसको चलते हैं जमाने के लिए यह ज्यादा समय नहीं लगाना है तो यह देखिए अमने एक फोईल के उपर की से अच्छे से ग्रीस कर लिया और उसके उपर मिस्रन डाला है अब इसको हम दूसरी फोईल से उपर से डख लेंगे आप चाहें तो कोई भी प् पार्द में इसके उपर कर लेंगे इस तरी के से बिल्कुल बराबर से यह चिर कालेंगे और आभ इसको ममा सोब यह ओजहiteitा तो आप इसको पांच मिनेट में आँ त्यार हो घाएगा तो यहां पर सब्सक्राइब कर लिया है यह अच्छे से सेट हो गई थी और यह देखी फ्रेंट्स हमारी बर्फी जो है कितनी मस्त बनकर तैयार हुई है बूती ज्यादा टेस्टी बनी थी और जो इसमें गुलाब जल की खुस बूती ना वह तो एकदम ही टेस्टी वाली सी बर्फी लग जैसे आप बाजार से लेकर आते हैं तो आप भी इसको जरूर बना कर देखना मुझे उम्मेद है यह आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली हो बिलकुल आसानी से बन कर तैयार हो जाती है तो अगर आपको आज की रेसीपी पसंद आती है तो प्लीज मेरे वीडियो क लाइक शेर कमेंट और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूले वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत दन्यवाद